अलो इस्टुडेंट सीमती मोहरीदे विदापडिया कन्या महाविदाले की इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत है आज का जो मेरा टॉपिक है वो है साइमल्टेनियस लीने डिफ्रेंशिल एक्वेशन प्रिविएस वीडियो में अपने इसी के बारे में डिस्कुस किया था कि साइमल्टेनियस लीने डिफ्रेंशिल एक्वेशन किस तरह से होती है उनको अपन किस तरह से सॉल करते हैं यह अपने प्रिविएस वीडियो में देखा था आज का जो वीडियो है उसके अंदर अपन उसके कुछ और इंपोर्टेंट एक्जांपल से उनको अपन डिसकुस करने वाले हैं किस तरह से साइमल्टेनिस एक्वेशन के अंदर अपन अक्स और वाई जो वेरियबल्स अपने गिवन होते हैं एंटिक्पेंट हैं किसि एक ताइसरे को पॉआएपने होच अपने गिवन डिसकुस किया था उसके अंदर अपन ने देखा था कि आपने निखाली थी तो उसमें only अपने Complementary Function की help variance kine value को find out मिह था क्यो pork युप ओक Donal था तो सक्डे ये athman आंटका संट्सिंट को यह अँपर find out नहीं किया तो आज किखी और अपने इंटेस। अपने प्रिंटेग्ल को find out करना हो तो किस तरह से वन values को निकालेंगे उसको अपन आज की वीडियो में देखने आलें तो start करते हैं अपना जो example है उसके अंदर अपने वो value जो है वो क्या given है देखिए value given है अपने को x dx plus 2 dx plus 2x minus 3y बराबर में t ये तो ये value अपने पास में given है और दूसरी value अपने पास में given है dy ये तो x की equation है dy plus sorry minus 3x plus 2y equal में given है e की power 2t ये value यहाँ पर है given है और इन दोनो equations की हेल से अपने को क्या निकालना है x और y की value को find out करना तो start करते हैं अपन सबसे पहले x की x वाली value को देखते हैं तो इसको अपने d plus 2x minus 3y बराबर में t इसको equation number first नाम दे देते हैं ठीक है इसी तरह से जो second equation है उसमें minus 3 इस अपन भाहर रख लेते हैं इदर और plus में लेते हैं क्या d plus 2y equal में e की power 2t और equation number ये दे दिया 2 अब देखें इन दोनों को अपने को क्या करवाना है equal बराना है तो अपन किस तरह से इनने find out करेंगे अब देखें अपने equation number 1 है इसमें अपने को दिख रहा है कि minus 3y है यहाँ पे तो अपने को इसको d plus 2 से multiply करवाना है और यह जो value आपको दिख रही है इसको आपको किस से multiply करवाना है minus के 3 से यानि only 3 से multiply इसको गरवाना है ठीक है तो यहाँ पे लिखेंगे समी करणे एक को d plus 2 से तथा समी करणे 2 को 3 से गुणा करके जोडने पर क्योंकि यह देखिए plus में है यह minus में है यह plus में है तो जोडने पर यह क्या होंगे हट जाएंगे गुणा करके जोडने पर तो देखिए क्या बनेगा आपना equation number first होगी वो तो बन जाएगी d plus 2 का whole square x minus 3 d plus 2 y बराबर में d plus 2 t यह value आगे ही देखिए तो और सामने जो है वो अपना क्या बन जाएगा equal में जो value है वहाँ बन जाएगा अपना इसके साथ इसको किसे multiply करवाना है 3 से multiply तो यह हो गया minus का 9 x और यह हो गया plus का 3 d plus 2 y और बराबर में इसको 3 से करवाना था तो 3 e की power 2 t यह value यहाँ पर बन गई अब देखिए यह वाला तो क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा तो देखिए अपने पास क्या बचेगा value जो बचेगी उसको अपन लिख लेते हैं अब देखिए x की पॉम में अपने पास बचा है d plus 2 का whole square minus 9 और बाहर क्या है x और बराबर में अपने बचा है d plus 2 t plus e की power 3 e की power 2 t यह value यहां पर बचेए तो इसको सरल कर लेते हैं अपन तो देखिए इसको सरल करेंगे तो आएगा d square plus 4 x plus 4 minus 9 और इधर x इधर अपन multiply घराते हैं तो यह बन जाएगा 2 t plus 1 plus 3 e की power 2 t यह value यहां पर बन जाएगी अब देखिए इसको सरल कर लेते हैं अमने पास क्या values बनती है तो देखिए value जो आएगी वह यहां पर बन जाएगा d square plus 4 x minus 5 x equal equal में है 2 t plus 1 और प्लस में 3 e की power 2 t अब देखिए x की value find out करनी है तो आपन पहले तो complementary function ग्याद करेंगे तो यहां पर si x अमिकरन जो बनेगी वह यह बन जाएगी si x अमिकरन निकालेंगे तो आजाएगा यहां पर m square plus 4 m minus 5 equal to 0 तो यहां से जब अपन m की value निकालेंगे तो अपने पास क्या आएगी इसको लिखेंगे m minus 5 sorry m minus 1 और m plus 5 बड़ाव में 0 तो यहां से अपने m क्या define हो जाएगा एक तो 1 आजाएगा और क्या जाएगा minus 5 आजाएगा तो यहां से अपन complementary function को लिख लेंगे तो आएगा c1 e की power में t plus c2 e की power minus 5 t यह value यहां पर क्या बन जाएगी अपनी complementary function की value यहां पर define हो जाएगी अब अपन क्या निकालेंगे यहां पर particular integral निकालेंगे particular integral जो है वो इस value के लिए निकलेगा यहां पर यह value 0 नहीं है तो देखे particular integral अपना किस तरह से find out करेंगे लिखेंगे pi बरब यहां पर 2t plus 1 इसके नीचे आजाएगा d square plus 4x minus 5 एक तो इसके नीचे आजाएगा और एक 3e की power 2t बटा d square plus 4x minus 5 इसके नीचे आजाएगा ठीक है अलग अलग के नीचे आजाएगा दोनों में अपने क्योंकि यह exponential का function है तो इसके लिए अलग निकलेगा और यह अपना क्या है polynomial function है तो इसके लिए अलग निकलेगा तो अपन सरल करते हैं इसके लिए सरल करेंगे तो यह 2t plus 1 तो भार as it is रहेगा यह क्या होगा उपर जाएगा value जो है इसमें से अपने क्या common निकलेगा minus का five common निकलेगा minus का five common निकला तो यह बना one plus है sorry यहाँ पे d है तो अब देखिए यहाँ पर जो values है उसमें क्या बनेगा अपना minus में यह 4d by five plus d square by five यह रहेगा और इसका inverse plus अब यह देखिए लेके Spencer e की पावर two t है तो यहाँ पे d square की जगये और d की जगये उपन क्या put कर देंगे डी की जगये निकिकर देंगे is When to put कर देंगे तो देखिए क्या बनेगा three e की पावर two t यहाँ पुट किया तो बन गया 4 यहां पुट किया तो बन गया 8 माइनस से 5 यह वेल्यू बनी अब इसको और सरल कर लेते हैं अपन तो देखें क्या वेल्यू अपने पास डिफाइन होगी अपने पास वेल्यू जाएगी पहले इस इंवर्स को खोल लेते हैं तो यहां पर यह टू टी प्लस वन जो है उदर लिखा जाएगा पर पहले नहीं लिखा जाएगा क्योंकि इस अपने को क्या करवना होता है इस पर अपलाई करवाना होता है तो माइनस एक माइस यह uciónमा को अपना बार चली रहा है Ły को य यह 2T प्लस 1 आजाएगा ठीक है और इसके लिए जो आपन सरल करेंगे तो प्लस E की पावर है 3 2T यह था 12 12-5 तो यह बचा अपना 7 ठीक है इतना डिफाइन हो गया अब देखे यह तो उधर वाला पत हो गया अब इसको क्या करते हैं अंदर मल्टिप्लाई करवाते हैं तो आ यह आजाएगा 8 by 5 और 1 का जब अपन डीके से रिस्पेक्ट में करेंगे तो जीरो आजाएगा तो आगे वाला पत्तों क्या होगा जीरो हो जाएगा इतना ही अपना जो है वो आंसर में आएगा यह यह यहां पर पर्टिकुलर इंटेगल की वेल्यू फाइंड आउट हो ग 2T प्लस यह जो है होगे 13 by 5 ठीक है और प्लस 3E की पावर 2T by 7 ठीक है इस तरह से यह डिफाइन हो गया तो X की जो पूरी वेल्यू है वो क्या डिफाइन हो जाएगी C F प्लस है P I अब C F की जो वेल्यू आई है और P I की जो वेल्यू आई है दोनों को साथ साथ पूट कर देते हैं तो देखिए C F की वेल्यू अपने पास कितनी आई हुई है C1 E की पावर T प्लस C2 E की पावर माइनस 5 T तो यह आगी और इसकी यह पूरी वेल्यू यह आगी माइनस का 1 बाई 25 ले ले लेते हैं बाहर अंदर हो जाएगा 10 T प्लस है 30 यहां आगया 3 बाई 7 E की पावर 2 T इतना डिफाइन हो गया अब अपने को क्या है जब Y की वेल्यू निकालेंगे तो अपने को क्या करवाना पड़ेगा इसका T के सापेक्स आउकलन करना होना पड़ेगा तो लिखेंगे T के सापेक्स आउकलन से तो देखेंगे जब इसका T के सापेक्स आउकलन करेंगे तो DX by DT की वेल्यू क्या डिफाइन हो जाएगे अपने पास में इसका करेंगे तो यह हो जाएगा C1 E की पावर T रहेगा इसका करेंगे तो और इसका करेंगे तो यह बन जाएगा 6 by 7 E की पावर 2 E 2 आगे जो है वो 3 से यहां पर मैल्टिप्लाइगी हो जाएगा तो यह वेल्यू जो है वो अपने पास दिफाइने हो जाएगी और यह किसकी वेल्यू आई है डी एक्स की वेल्यू आई है अब देखो equation 1 और 2 अपने जिसको नाम दिया था वहां से अपन क्या करेंगे y की वेल्यू को x की फॉर्म में निकालेंगे ठीक है जो equation number first है उससे निकाल लेते हैं अगर समीकरण एक से तो समीकरण एक में क्या है d x plus 2 x minus 3 x बराबर में क्या है t यही वेल्यू ना इसको अब क्या कर देते हैं replace कर देते हैं सो और यहाँ पे y है तो 3 y बराबर में value हो जाएगी d x plus 2 x minus का t यह value यहाँ पर define हो जाएगी अब देखे इसमें x और dx दोना की value को अपन पुट कर देते हैं और answer को find out कर लेते हैं तो देखे अपना value क्या बनेगा 3 y है d x d x की value अभी अभी अपने इंकालते है c1 e की power t minus 5 c2 e की power minus 5 t यह हो आता और a को आया था प्लस की 6 by 7 e की power 2 t और minus का 2 यह तो किसकी value आई थी d x की value यहाँ पर define है हुई थी यह तो लिख ली है अपने इसके बाद अपने को क्या लिखना है x की value लिखनी है झाल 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 झाल